हेलो बच्चों, आज हम लोग जानेंगे placoid scale के बारे में। ये आप लोग को यहाँ placoid scale दिखाई दे रहा होगा। इस placoid scale के स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग आज अच्छे से जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो आप लोग जानते ही हैं जो placoid scale हैं यह कार्टिलेजिनस फिश में पाए जाते हैं। कार्टिलेजिनस फिश कौन होते हैं आप लोग जानते हैं, बोन और कार्टिलेजिनस में अंतर होता है। बोन जो है कड़ा होता है, हार्ड होता है, जबकि जो कार्टिलेजिनस है अपेक्षाकृत लचीली होती है, ठीक है। तो देखिए यह cartilaginous fish like Scoliodon fish में यह placoid scale पाया जाता है, जो एक elashmobranch fish है। आप लोग स्कोलियोडोन का डायग्राम को जो है स्क्रीन में देख ही रहे होंगे। देखिए, हाँ, वो क्या है, स्कोलियोडोन फिश है। स्कोलियोडोन फिश को जो है डॉग फिश के नाम से भी जानते हैं। तो यह उन elashmobranch cartilaginous fish Scoliodon में पाया जाता है, जिसे डॉग फिश के नाम से भी जानते हैं। देखिए यह जो placoid scale है यहाँ दिखाई दे रहा है, यह placoid scale जो है डर्मल इन ओरिजिन, ये डर्मल इन ओरिजिन है। हम लोगों ने इससे के पहले के वीडियो में वो जो फिश के स्किन है उसका अध्ययन कर चुका है, उसमें हम लोगों ने जाना था कि जो स्केल है वो किससे उत्पन्न होते हैं बच्चों, डर्मिस से, डर्मल पेपिला से, ठीक है। तो यह जो placoid scale है यह डर्मल इन ओरिजिन है। देखिए placoid scale आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, दो भागों में इसको हम लोग जो है अध्ययन करने वाले हैं। एक ऊपर तरफ ये जो दिखाई दे रहा है यह फ्लैट स्पाइन, और ये फ्लैट स्पाइन और नीचे तरफ बेसल प्लेट, ठीक है। दो भागों में पढ़ेंगे हम लोग, जानेंगे इसको अच्छे से। तो देखिए जो हम लोग सबसे पहले जानेंगे placoid scale के फ्लैट स्पाइन वाले पार्ट में, इस ऊपर वाले पार्ट के बारे में सबसे पहले जानेंगे, उसके बाद हम लोग जानेंगे बेसल प्लेट के बारे में। जो यह आ, प्लेट है यह कैसा है, स्पाइन, ये जो स्पाइनी वाला पार्ट है ये स्पाइन, यह फ्लैट है, चपटा है, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये चपटा है। और यह जो डायग्राम है यह डोर्सल व्यू है और ये वेंट्रल व्यू है, ठीक है। डोर्सल मतलब ऊपर तरफ से और ये निचली तरफ से, ठीक है, ये डोर्सल व्यू, वेंट्रल व्यू। तो देखिए यह जो स्पाइनी वाला पार्ट है यह फ्लैट है, साथ ही यह जो स्किन में उभरा हुआ पार्ट है, आप लोग देखे ही होंगे फिश में स्केल जो है ऊपर का सबसे ऊपरी भाग होता है, उभरी होता है। जो बैकवर्ड इन डायरेक्शन, ये जो स्पाइनी वाला जो पार्ट है ऊपर का वह बैकवर्ड इन डायरेक्शन मतलब क्या पीछे लगे हुए होते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, माना कि ये कोई, देखिए ये कोई फिश है, ये फिश, ये कोई फिश है, देखिए ये फिश है, ये फिश है, इसमें जो स्केल हैं वो कैसे होते हैं देखिए, ये आप लोग को दिखाई देगा, अभी देखते जाइए। ये बैकवर्ड इन डायरेक्शन देखिए, पीछे पीछे तरफ ये स्केल बैकवर्ड डायरेक्शन में लगे होते हैं। ये पीछे तरफ ये स्केल देखिए बैकवर्ड डायरेक्शन में लगे हुए होते हैं, ठीक है, पीछे तरफ। उसके बाद देखिए इसमें और क्या जानने वाले हैं, इसका सरफेस जो है स्पाइनी होता है। देखिए ये जो सरफेस है स्पाइनी, मतलब नुकीली कांटे के समान होती है। देखिए ये, ये सरफेस थोड़ी सी स्पाइनी होते हैं। साथ ही इसका जो सरफेस है ये कैसे होते हैं, स्मूथ नहीं होते हैं। ये स्मूथ नहीं होते हैं क्योंकि यह हार्ड कैल्सीसीरस सब्सटेंसेस से बने हुए होते हैं। ये स्पाइन किससे बने हुए होते हैं बच्चों, हार्ड कैल्सिफाइड कैल्सीसीरस सब्सटेंसेस से बने हुए होते हैं, जो ये भी डर्मल इन ओरिजिन होते हैं। हम लोगों ने अब फ्लैट स्पाइन के बारे में जान चुका है। ये स्पाइन वाला मतलब ये पार्ट से लेकर के इतना पार्ट तक के स्पाइन के बारे में जान चुका है, ठीक है। जो फ्लैट होते हैं यह स्किन का आउटर प्रोजेक्शन में लगे होते हैं, आउट प्रोजेक्शन, और बैकवर्ड इन डायरेक्शन में लगे हुए होते हैं। अब देखिए अगला हम लोग इस बेसल प्लेट के बारे में जानेंगे, ठीक है। ये बेसल प्लेट के बारे में जानेंगे। बेसल प्लेट भी डर्मल इन ओरिजिन होता है, ठीक है। डर्मल इन ओरिजिन जो डायमंड शेप के होते हैं। ये देखिए ये जो आप लोग दिखाई दे रहा होगा ये बेसल प्लेट, ठीक है, यह डायमंड शेप के होते हैं। एक बात और देखिए, ये मीडियन स्पाइन है, मतलब बीच में पाए जाने वाले स्पिन को मीडियन स्पाइन कहते हैं। लेटरल स्पाइन है, मतलब साइड में है इसलिए लेटरल स्पाइन, और बीच में इसलिए मीडियन स्पाइन है। अब देखिए ये जो बेसल प्लेट हैं यह डायमंड शेप होते हैं, डायमंड के आकार के होते हैं। देखिए ये लाइक दैट डायमंड शेप दिखाई देते हैं। और लाइस एम्बेडेड इन डर्मिस, मतलब ये डर्मिस में धंसे हुए होते हैं। ये वाला जो पार्ट है बेसल प्लेट वाला पार्ट, यह डर्मिस में धंसा हुआ होता है। और इसके जो सेल होते हैं, कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, वो कैल्सिफाइड होते हैं, मतलब कैल्शियम उसमें पाए जाते हैं, ठीक है। और बेसल प्लेट का देखिए, ये बेसल प्लेट है, ये बेसल प्लेट का ये सेंटर वाला पार्ट, यहाँ पर ओपनिंग ऑफ पल्प केविटी, ये क्या है, ओपनिंग ऑफ पल्प केविटी। यहाँ से पल्प केविटी इधर बटा हुआ होता है, पल्प केविटी जो है यहाँ से ओपन हुआ है, ठीक है। ये देखिए नीचे पल्प केविटी है, फिर ये पल्प, ठीक है, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये पल्प, तो ये ओपनिंग ऑफ पल्प केविटी है, यहाँ से पल्प केविटी ओपन होता है। उसके बाद देखिए जो ये पल्प केविटी है, इसमें, इस पल्प केविटी में blood vessel, nerve, lymphoid canal, vascular connective tissue पाए जाते हैं। इस पल्प केविटी में क्या क्या पाए जाते हैं बच्चों, blood vessel, nerve, lymphoid canal, lymphoid canal जिसमें लिम्फ बहता है, ठीक है। लिम्फ में एंटीबॉडी जो इम्यून सिस्टम के जो सेल होते हैं, इम्यूनिटी प्रदान करने वाले वो सेल होते हैं। तो ये लिम्फ कैनाल में, तो लिम्फ कैनाल होता है इसमें, और जो है वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू होता है इसमें, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोगों ने किसके बारे में जाना, placoid scale के बारे में जाना है। चलिए इसका जो है हम लोग नोट्स पे इसको जो है स्क्रीनशॉट कर लीजिए, और इसका नोट्स अभी इसी वीडियो में आगे दिखने वाला है इसका नोट्स, ठीक है। तो वीडियो अभी खत्म नहीं हुआ है, पहले आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद इसके नोट्स भी इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगा। ओके, देखिए बच्चों, जो placoid scale है found in cartilaginous fish, Scoliodon में पाया जाता है। Placoid scale किसमें पाया जाता है? कार्टिलेजिनस फिश में, स्कोलियोडोन, जिसको डॉग फिश के नाम से जानते हैं। और एक चीज यहाँ जोड़ लेंगे, elashmobranch fish में भी पाए जाते हैं placoid scale. ये डर्मल इन ओरिजिन होते हैं placoid scale, देखिए डर्मल से ओरिजिन होते हैं। Placoid scale को जो है अध्ययन के दृष्टिकोण से दो भागों में बांटा गया है, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए, एक है फ्लैट स्पाइन और बेसल प्लेट, मतलब स्पाइन वाला पार्ट है और बेसल प्लेट। तो सबसे पहले हम लोग देखिए यहाँ तक को जो है वीडियो को जो है आप लोग जो है स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद नीचे देखेंगे। ओके ओके बच्चों, अब देखिए हम लोग अभी देख रहे हैं फ्लैट वाले स्पाइन वाले पार्ट में। तो आप लोग देखे ही हैं डायग्राम में कि फ्लैट स्पाइन कैसे होते हैं। ये फ्लैट स्पाइन, स्पाइन के बारे में देखते हैं तो स्पाइन जो है फ्लैट होते हैं और ट्राइडेंट होते हैं, मतलब तीन उनमें संरचनाएं निकले होते हैं टीथ लाइक। जैसे कि हम लोग देखें, ये देखिए कुछ इस प्रकार के थे, इस प्रकार से। तो ये एक डेंट, टू, ये थ्री, इसलिए इनको क्या कहा गया है, ट्राइडेंट कहा गया है। Projection out the skin, skin के बाहर लगे हुए होते हैं, बैकवर्डली डायरेक्शन में होते हैं। ये जो स्किन है, ये, ये वाले पार्ट हैं, स्पाइन वाले पार्ट, और backwardly direction surface spine not smooth, smooth नहीं होते हैं क्योंकि हार्ड कैल्सीसिरस सब्सटेंसेस से बने होते हैं, hard calcareous substances derive in dermal, ठीक है, ये डर्मल से ओरिजिन होते हैं। आप लोग इसको जो है स्क्रीनशॉट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बेसल प्लेट के बारे में जानेंगे। हो गया होगा। देखिए अब हम लोग बेसल प्लेट के बारे में जानते हैं। देखिए बेसल प्लेट और डायमंड शेप्ड होते हैं, हम लोगों ने देखा है नीचे की ओर, नीचे का पार्ट डायमंड शेप होता है। लाइस एम्बेडेड इन डर्मिस, जो डर्मिस में धंसा हुआ होता है। कनेक्टिव टिश्यू फाइब्रस कैल्सिफाइड, जो कनेक्टिव टिश्यू होते हैं वो कैल्सिफाइड होते हैं, कैल्शियम युक्त होते हैं। Inner centre surface of basal plate opening of the pulp cavity, जो इनर सरफेस होता है बेसल प्लेट का वह पल्प केविटी वहां से ओपन होता है। पल्प केविटी में क्या क्या होते हैं? Pulp cavity field, blood vessel, nerve, lymph canal, vascular connective tissue होते हैं। जो पल्प कैविटी में blood vessel, nerve, lymph canal, vascular connective tissue होते हैं। आप लोग जो इसको भी स्क्रीनशॉट करके एक अच्छा सुटेबल नोट्स बना सकते हैं। इसी प्रकार हम लोग एक एक करके जो है cycloid scale, ctenoid scale, ganoid scale और जो है कोस्मॉइड स्केल के बारे में जानेंगे। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर सकते हैं, ताकि यहाँ पर जब भी नया वीडियो डाला जाए cycloid scale, ctenoid scale, ganoid scale, cosmoid scale या कुछ भी वीडियो डाला जाए इस चैनल में, तो आपको इस तरह के नॉलेजेबल वीडियो का नोटिफिकेशन और वीडियो आपको मिल सके। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।